तो फ्रेंड्स आइए अब हम अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर लिया। अब हम करेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन को सॉल्व, जो कि इन क्वेश्चन को यहाँ पे देख सकते हैं कि बोला जा रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में दीजिए। और ये जो क्वेश्चन है बोर्ड के पेपर में लघु उत्तरीय क्वेश्चन के नाम से आता है और ये क्वेश्चन बोर्ड के पेपर में डायरेक्ट 4 नंबर का पूछा जाता है। तो इस सेक्शन को भी हम तैयार करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट, ध्यान से देखना, अंत तक जरूर देख लेना। आइए क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि भारत में भूमि उपयोग प्रारूप का वर्णन करें और वर्ष 1960-61 से वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई, इसका क्या कारण है, इसको आइए समझते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि भारत में भूमि उपयोग का प्रारूप निम्नलिखित है। अब इसके मेन 3-4 पॉइंट है, इसको हम समझ लेते हैं कि सबसे पहले वन के रूप में कृषि के लिए उपलब्ध भूमि, इसमें बंजर तथा कृषि अयोग्य भूमि और गैर कृषि प्रयोजनों में लगाई गई भूमि शामिल है। तीसरा पॉइंट हम ये लिखेंगे कि परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृषि अयोग्य भूमि, इसमें अस्थायी चरागाह, अन्य गोचर भूमि, विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों, उपवनों के अधीन भूमि। ठीक, अगला हम पॉइंट ये लिखेंगे कि परती भूमि, अब ये किस तरीके की जमीन होती है, तो इसमें वर्तमान परती भूमि तथा इसके अतिरिक्त अन्य परती भूमि या पुरातन परती भूमि शामिल होते हैं। ठीक, अब अगला हम इसमें ये लिखेंगे पॉइंट कि शुद्ध या नीवल बोया गया क्षेत्र, तो इसमें भूमि शामिल होता है जिसमें एक या दूसरे रूप से कृषि कार्य किया जाता है। ये शुद्ध बोया गया क्षेत्र ये होता है कि इसमें हम खेती आसानी से कर सकते हैं। ठीक, इसी में हम ये लिखेंगे कि स्वतंत्रता से पहले तथा बाद के आरंभिक दिनों में हमारे देश में वनों की अंधाधुंध कटाई की गई। विभिन्न उद्योगों के विकास, कृषि कार्य तथा आवास के लिए भूमि निर्माण के उद्देश्य ने ऐसा किया गया। इससे कई तरह की समस्याएं उत्पन्न की गई या उत्पन्न हो गई। फलतः सरकार के द्वारा वनों की सुरक्षा तथा संरक्षण संबंधी अनेक नीतियां बनाई गई है। इससे वनों की घटता ग्राफ थम गया। दूसरी तरफ स्थानीय स्तर पर वनों की कटाई कमोबेश होती रही है, कम बेसी होती है। यही कारण है कि वर्ष 1960-61 से वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई है। तो इस तरीके से हम ये समझ लिया कि सन 1960 और 61 के दौरान किस तरीके से हमारे पास भूमि का या जो भी वन है उसका वृद्धि विकास नहीं किया गया।
अब आइए अंतिम नंबर क्वेश्चन को समझते हैं कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपभोग कैसे हुआ है, इसको समझते हैं। तो लिखेंगे कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग निम्न प्रकार है। और सबसे पहला पॉइंट ये लिखेंगे कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध ऐसी प्रत्येक वस्तुएँ जो हमारी आवश्यकता को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, एक संसाधन होता है, ये एक संसाधन है। ठीक, अगला पॉइंट ये लिखेंगे कि प्रौद्योगिकी एक आर्थिक विकास परस्पर अंतः संबंधी होती है। प्रौद्योगिकी विकास हमें अनुकूल व यथा योग्य औजार एवं मशीनें प्रदान करता है, जिससे उत्पादन में वृद्धि होती है। इसके फलस्वरूप संसाधनों का अधिक प्रयोग होता है। ठीक, अगला पॉइंट ये लिखेंगे कि प्रौद्योगिकी विकास से आर्थिक विकास भी होता है। जब भी किसी राष्ट्र की आर्थिक स्थिति में सुधार होता है तो लोगों की आवश्यकताएं भी बढ़ जाती है। इसके फलस्वरूप फिर संसाधनों का अधिकाधिक उपयोग हो जाता है, प्रयोग हो जाता है। अगला पॉइंट ये लिखेंगे कि आर्थिक विकास आधुनिकतम प्रौद्योगिकी विकास हेतु अनुकूल वातावरण प्रदान करता है। यह हमारे आसपास की विभिन्न वस्तुओं को संसाधन में परिवर्तन करने में मदद करता है। अंततः हम ये बोल सकते हैं कि नए संसाधनों का दोहन शुरू हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ठीक, अगले वीडियोस के माध्यम से हम फिर बहुविकल्पी, अति लघु उत्तरीय, फिर लघु उत्तरीय और फिर अंत में यहाँ पे देख सकते हो कि दीर्घ उत्तरीय। चलो मैं आप सभी को यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो कि कितना मेहनत करके यहाँ पे क्वेश्चन बनाया गया है। तो इस तरीके से मैं अगले वीडियोस के माध्यम से सारे के सारे क्वेश्चन करवा दूंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना। ठीक, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बोला जा रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में दीजिए। और ये जो क्वेश्चन है बोर्ड के पेपर में लघु उत्तरीय क्वेश्चन के नाम से आता है और ये क्वेश्चन बोर्ड के पेपर में डायरेक्ट 4 नंबर का पूछा जाता है। तो इस सेक्शन को भी हम तैयार करेंगे, तो वीडियो बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट, ध्यान से देखना, अंत तक जरूर देख लेना। आइए क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि भारत में भूमि उपयोग प्रारूप का वर्णन करें और वर्ष 1960-61 से वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई, इसका क्या कारण है, इसको आइए समझते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि भारत में भूमि उपयोग का प्रारूप निम्नलिखित है। अब इसके मेन 3-4 पॉइंट है, इसको हम समझ लेते हैं कि सबसे पहले वन के रूप में, कृषि के लिए उपलब्ध भूमि, इसमें बंजर तथा कृषि अयोग्य भूमि और गैर कृषि प्रयोजनों में लगाई गई भूमि शामिल है। तीसरा पॉइंट हम ये लिखेंगे कि परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृषि अयोग्य भूमि, इसमें अस्थायी चरागाह, अन्य गोचर भूमि, विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों, उपवनों के अधीन भूमि। ठीक, अगला हम पॉइंट ये लिखेंगे कि परती भूमि, अब ये किस तरीके की जमीन होती है, तो इसमें वर्तमान परती भूमि तथा इसके अतिरिक्त अन्य परती भूमि या पुरातन परती भूमि शामिल होते हैं। ठीक, अब अगला हम इसमें ये लिखेंगे पॉइंट कि शुद्ध या नीवल बोया गया क्षेत्र, तो इसमें भूमि शामिल होता है जिसमें एक या दूसरे रूप से कृषि कार्य किया जाता है। ये शुद्ध बोया गया क्षेत्र ये होता है कि इसमें हम खेती आसानी से कर सकते हैं। ठीक, इसी में हम ये लिखेंगे कि स्वतंत्रता से पहले तथा बाद के आरंभिक दिनों में हमारे देश में वनों की अंधाधुंध कटाई की गई। विभिन्न उद्योगों के विकास, कृषि कार्य तथा आवास के लिए भूमि निर्माण के उद्देश्य ने ऐसा किया गया। इससे कई तरह की समस्याएं उत्पन्न की गई या उत्पन्न हो गई। फलतः सरकार के द्वारा वनों की सुरक्षा तथा संरक्षण संबंधी अनेक नीतियां बनाई गई है। इससे वनों की घटता ग्राफ थम गया। दूसरी तरफ स्थानीय स्तर पर वनों की कटाई कमोबेश होती रही है, कम बेसी होती है। यही कारण है कि वर्ष 1960-61 से वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई है। तो इस तरीके से हम ये समझ लिया कि सन 1960 और 61 के दौरान किस तरीके से हमारे पास भूमि का या जो भी वन है उसका वृद्धि विकास नहीं किया गया। अब आइए अंतिम नंबर क्वेश्चन को समझते हैं कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपभोग कैसे हुआ है, इसको समझते हैं। तो लिखेंगे कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग निम्न प्रकार है। और सबसे पहला पॉइंट ये लिखेंगे कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध ऐसी प्रत्येक वस्तुएँ जो हमारी आवश्यकता को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, एक संसाधन होता है, ये एक संसाधन है। ठीक, अगला पॉइंट ये लिखेंगे कि प्रौद्योगिकी एक आर्थिक विकास परस्पर अंतः संबंधी होती है। प्रौद्योगिकी विकास हमें अनुकूल व यथा योग्य औजार एवं मशीनें प्रदान करता है, जिससे उत्पादन में वृद्धि होती है। इसके फलस्वरूप संसाधनों का अधिक प्रयोग होता है।
ठीक, अगला पॉइंट ये लिखेंगे कि प्रौद्योगिकी विकास से आर्थिक विकास भी होता है। जब भी किसी राष्ट्र की आर्थिक स्थिति में सुधार होता है तो लोगों की आवश्यकताएं भी बढ़ जाती है। इसके फलस्वरूप फिर संसाधनों का अधिकाधिक उपयोग हो जाता है, प्रयोग हो जाता है। अगला पॉइंट ये लिखेंगे कि आर्थिक विकास आधुनिकतम प्रौद्योगिकी विकास हेतु अनुकूल वातावरण प्रदान करता है। यह हमारे आसपास की विभिन्न वस्तुओं को संसाधन में परिवर्तन करने में मदद करता है। अंततः हम ये बोल सकते हैं कि नए संसाधनों का दोहन शुरू हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ठीक, अगले वीडियोस के माध्यम से हम फिर बहुविकल्पी, अति लघु उत्तरीय, फिर लघु उत्तरीय और फिर अंत में यहाँ पे देख सकते हो कि दीर्घ उत्तरीय। चलो मैं आप सभी को यहाँ पे दिखा भी देता हूँ दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन। यहाँ पे देख सकते हो कि कितना मेहनत करके यहाँ पे क्वेश्चन बनाया गया है। तो इस तरीके से मैं अगले वीडियोस के माध्यम से सारे के सारे क्वेश्चन करवा दूंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना। ठीक, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।